तो यहाँ पर हमारे पास अब जो है प्रश्न संख्या तीन है, यहाँ पर देखेंगे क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या तीन हमारे पास है, प्रत्येक मीटर की खुदाई के बाद एक कुआँ खोदने में आई लागत, जबकि प्रथम मीटर खुदाई की लागत एक सौ पचास रुपया है और बाद में प्रत्येक मीटर की खुदाई लागत पचास रुपया बढ़ती जाती है। तो यहाँ पर अगर गौर से तुम समझो इस प्रश्न को, इस प्रश्न को समझो तो इस प्रश्न को सबसे पहले हमको संख्या के रूप में लिखना पड़ेगा। प्रथम मीटर, प्रथम मीटर खुदाई का खर्च, खुदाई का खर्च ये तुमको बता रखा है एक सौ पचास रुपया, ठीक है। अब जैसा हमने पहला नंबर का प्रश्न किया था कि प्रथम मीटर का किराया था पंद्रह रुपया और हर किलोमीटर पर आठ रुपया बढ़ता हुआ जा रहा था, इसी तरह से यहाँ भी है कि पहले मीटर खोदने का खर्च एक सौ पचास रुपया है और तब दूसरे, तीसरे, चौथे किलो चौथे मीटर जब खोदेंगे तो वहाँ पर हमको पचास पचास रुपये का खर्च बढ़ता हुआ चला जाता है। तो इस प्रकार से देखेंगे तो दूसरे मीटर खुदाई का खर्च कितना होगा, एक सौ पचास और प्लस में पचास, कितना हो गया ये? दो सौ हो गया। इसी तरह से तीसरे मीटर की खुदाई का खर्च क्या होगा, एक सौ पचास प्लस दूसरे किलोमीटर के लिए पचास रुपया, फिर यहाँ पर पचास रुपया, तो ये हो गया दो सौ पचास रुपया। फिर चौथे मीटर की खुदाई का खर्च क्या होगा, तो पहला किलोमीटर, पहले मीटर के लिए एक सौ पचास, फिर दूसरे के लिए एक सौ पचास, फिर तीसरे के लिए पचास, फिर चौथे के लिए भी पचास। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा तुमको एक सौ पचास, दो सौ, दो सौ पचास, तीन सौ, तो ये हो गया तीन सौ रुपया। यहीं तक हम रहने देते हैं। अब अगर देखेंगे तो प्रथम, दूसरे, तीसरे और चौथे मीटर खुदाई का खर्च, खुदाई का खर्च अगर हम देखें प्रथम, दूसरे, तीसरे और चौथे मीटर की खुदाई के खर्च को देखें तो क्या आ रहा है यहाँ पर? एक सौ पचास, दो सौ, देखो यहाँ से दो सौ पचास, तीन सौ, ये आ रहा है। अगर आगे खोदोगे तो तुमको और भी खर्च यहाँ पर आने वाले हैं। अब देखो यहाँ से, यहाँ पर क्या करेंगे, एक सौ पचास ए वन होगा प्रथम पद, दो सौ ए टू होगा दूसरा पद, दो सौ पचास ए थ्री होगा तीसरा पद और ए फोर यहाँ पर तीन सौ है। अब हमको पता करना है क्या यह एपी में है या एपी में नहीं है। इसके लिए क्या करेंगे, अब करेंगे ए टू माइनस में ए वन, ए टू का मान कितना है दो सौ है और ए वन का मान है यहाँ पर एक सौ पचास। दो सौ में से एक सौ पचास घटाएंगे तो कितना निकल रहा है, पचास आ रहा है। अब करेंगे A three minus A two, A three का मान दो सौ पचास और ए टू का मान दो सौ, तो ये हो गया हमारा पचास। फिर यहाँ से देखेंगे A four minus A three, तो ये होगा तीन सौ और माइनस का दो सौ पचास, तो ये भी कितना हो जाएगा पचास।
इस तरह से हमारे पास क्या निकल के आ रहा है, ये जो कॉमन डिफरेंस निकल के आ रहा है वो कितना आ रहा है, पचास निकल के आ रहा है। यानी कि इस वाले संख्याओं की सूची में हर दो पदों के बीच का अंतर क्या है, पचास है, मतलब अंतर समान है। क्या लिखेंगे, यहाँ सर्वांतर समान है, सर्वांतर समान है, अतः यह, अतः यह एपी में है। इसमें है ये एपी में।